हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम बनाना सीखते हैं वेज उपमा रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या ingradirnts लगेंगे अब हम उन्हें देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है सूजी, बारीक या मोटी वाली कोई सी भी ले सकते हैं। और इसके अलावा हमें लेनी है कुछ वेजिटेबल्स जैसे शिमला मिर्च, एक गाजर ली है, करी पत्ता और दो हरी मिर्च ली है मैंने, और एक आधा कटा हुआ नींबू का टुकड़ा लिया है। तो अब सबसे पहले और थोड़ी सी धनिया पत्ती भी लेनी है हमें। और इसके बाद हमें जो गाजर है इसे कद्दूकस कर लेना है और शिमला मिर्च को बारीक बारीक काट लिया है। तो ये तैयारी करने के बाद अब लेते हैं हम एक कढ़ाई और उसमें डाल देते हैं एक चम्मच तेल। और बघार के लिए हमें चाहिए राई, उड़द दाल और मिर्च। ये मैंने बघार में डाल दिया। अब करी पत्ते डाल देंगे और ये मैंने कटी हुई हरी मिर्च भी इसमें डाल दी है। और अब इसे अच्छे से इस प्रकार से सब तरफ हिला देंगे इस प्रकार से। और अब इसमें डाल देनी है शिमला मिर्च और इसे दो से तीन मिनट तक के लिए पकाएंगे इसे। और इसके बाद अब इसमें डाल देनी है सूजी। तो ये मैंने सूजी इसमें डाल दी है और इसे कम से कम पाँच से छः मिनट तक अच्छे से इसे भून लेना है ताकि ये पक जाए थोड़ी। और रोस्ट करना है दरअसल सूजी को, जिससे जो उपमा होता है बहुत ही बढ़िया बनता है। और अब मैंने इसमें डाल दिया है ये गाजर। और इसके बाद गाजर को भी दो से तीन मिनट तक इसी प्रकार से भून लेना है। और ये देखिए भूनने के बाद इस प्रकार से दिखेगा। और अब इसमें जिस कटोरी से सूजी लिया था उसी कटोरी से नाप के दो कटोरी पानी इसमें डाल देना है। और इसे कम फ्लेम पे करके ढाँक के पकने के लिए छोड़ देना है। और करीबन दस मिनट के बाद हम इसे ढक्कन हटा के देखेंगे तो ये देखिए सूजी जो है फूल चुकी है, उसके एक एक दाने जो हैं फूल चुके हैं। इसे हम अच्छे से नीचे, अगर हम गैस की फ्लेम इस टाइम पे कम नहीं रखेंगे तो सूजी जो है नीचे से लग सकती है, चिपक सकती है, इसलिए गैस की फ्लेम कम करके ही इसे पकाना है। तो ये देखिए मैंने इसे निकाल लिया है। ये देखिए बिल्कुल भी नीचे से लगी नहीं है और बढ़िया पक चुकी है सूजी। अब मैंने ये डाल दिया स्वाद के अनुसार नमक और दो चम्मच शक्कर इसमें डालनी है। तो ये मैंने दो चम्मच शक्कर डाल दी। ये इसे मैं पहले डालना भूल गई थी इसलिए मैंने इसे बाद में डाला है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ये मैंने नींबू का रस इसमें अच्छे से डाल दिया है, इससे बहुत ही बढ़िया उपमा का टेस्ट आता है।
इससे टेस्ट जो है उपमा का बढ़ जाता है। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब इसमें ऊपर से डाल देनी है धनिया पत्ती और इसे मिला लेंगे और लीजिए उपमा जो है बनके तैयार हो चुका है। अब इसे अच्छे से बस मिक्स करना है। बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट होता है। तो आप ज़रूर बना के देखिएगा। और ये देखिए, इस प्रकार से इसे हम प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी।